विपक्ष के साथ साथ किसान संघ भी मध्यप्रदेश सरकार को आड़े हाथों ले रहा है। कमलनाथ जी का ट्वीट आप देख सकते हैं, चालीस हजार रुपये प्रति हेक्टेयर मुआवजे की मांग कर रहे हैं। साथ साथ वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है, अंत तक बने रहे। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। जय जवान जय किसान। चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत करते हैं खरगोन से, जहां किसान संघ ने पाँच अक्टूबर तक सर्वे नहीं हुआ तो आंदोलन की चेतावनी दे दी है मध्यप्रदेश सरकार को। हम बात कर रहे हैं भारी बारिश की वजह से बर्बाद हुई फसलों के सर्वे एवं मुआवजे राशि को लेकर। खरगोन में किसानों ने बहुत ही बड़ा प्रदर्शन किया है और खरगोन ही क्या पूरे मध्यप्रदेश में हालात खराब है। खरगोन में किसानों ने शुक्रवार को हाईवे पर अर्धनग्न होकर साढ़े पाँच घंटे तक प्रदर्शन किया। इससे खरगोन कसरावद रोड पर एक किलोमीटर से ज़्यादा लंबा जाम लग गया, कई वाहन फंसे रहे। किसान अतिवृष्टि के बाद बर्बाद हुई फसलों का सर्वे अब तक नहीं होने को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। वह कलेक्टर को ज्ञापन देने की मांग पर अड़े थे। रात में जब कलेक्टर खुद ज्ञापन लेने पहुंचे उसके बाद उन्होंने प्रदर्शन खत्म किया। यानी कि जिला मुख्यालय पर बलराम जयंती पर राष्ट्रीय किसान मजदूर महासंघ ने अनाज मंडी में एक कार्यक्रम आयोजित किया था, जिसमें शिव कुमार कक्का जी जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो शामिल हुए थे। उसके बाद बात करें तो रैली निकालकर कलेक्टर ऑफिस तक किसान पहुंच गए। कार्यक्रम में किसान संगठन के नेताओं ने पहले सभा को संबोधित किया। उन्होंने हाल ही में भारी बारिश से बर्बाद हुई फसलों का सर्वे अब तक शुरू नहीं करने और कोई आर्थिक सहायता की घोषणा नहीं किए जाने पर सरकार को आड़े हाथों लिया है। मैंने आपको बताया था कि किसान लगातार, विपक्ष भी किसानों का साथ हैं और लगातार मुआवजे और राहत राशि की मांग कर रहे हैं। साथ साथ ही 2022 के फसल बीमे को लेकर भी अभी तक सरकार की तरफ से कोई ठोस प्रतिक्रिया नहीं आई। सोशल मीडिया पर चल रहा है कि 28-30 तारीख, लेकिन ये जो जानकारी सोशल मीडिया पर चल रही है इसमें अभी कोई ठोस सबूत सामने नहीं आया कि 30 तारीख तक फसल बीमा मिलेगा या नहीं मिलेगा। हाँ, ये जरूर है कि सीएम शिवराज सिंह चौहान हर जगह मन से ये कह रहे हैं कि फसल बीमा भी देंगे, राहत राशि भी देंगे, मुआवजा भी देंगे। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ किसान जो है कलेक्टर के हाथों में ज्ञापन देने के लिए अड़े रहे, लेकिन कलेक्टर साहब ज्ञापन लेने नहीं आए तो उन्होंने खरगोन कसरावद रोड पर किसानों ने अर्धनग्न होकर आंदोलन शुरू कर दिया। किसानों और अफसरों के बीच तीखी बहस हुई। किसान कलेक्टर को ही ज्ञापन देने की बात पर अड़े थे, इससे लेकर अफसरों में बहस हुई। संगठन के जिला अध्यक्ष गोपाल पाटीदार ने बताया कि शाम छह बजे तक प्रदर्शन में राष्ट्रीय अध्यक्ष कक्का जी भी शामिल रहे। इसके बाद वो वापस खंडवा लौट गए। यानी कि आप देख सकते हैं कि खरगोन से किस तरीके से किसान संघ ने आंदोलन की धमकी दी और चेतावनी दी है। पाँच अक्टूबर तक अगर सर्वे नहीं होता या मुआवजा, फसल राशि या बीमा राशि नहीं मिलती है तो उसके बाद किसान आंदोलन करेंगे। उसके बाद अगर हम बात करें तो प्रदेश के कृषि मंत्री और जिले के प्रभारी मंत्री के जिले में किसानों की यह हालत है तो प्रदेश में क्या स्थिति होगी। यानी कि सीधा सीधा किसान संघ ने मध्यप्रदेश हरदा जिले के कृषि मंत्री कमल पटेल को भी टारगेट किया है, साथ ही साथ सीएम शिवराज सिंह चौहान को भी टारगेट किया है।
और किसान के साथ साथ ही अब विपक्ष भी, कांग्रेस भी लगातार हमलावर है, क्योंकि इस समय सभी लोगों की सरकार सुन रही है, हर वर्ग की सुन रही है, लेकिन किसानों की सरकार नहीं सुन रही है। सोयाबीन का समय चल रहा है और किसान के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब है। पहले तो कम बारिश की वजह से फसलें ख़राब हो गई और अब भारी बारिश की वजह से। उम्मीद है किसान भाइयों आपको वीडियो पसंद आएगा, शेयर जरूर करें।